बैरी नहर पुलिया के पास मुठभेड़ के दौरान पुलिस पर हमला करने वाला देवगांव का शातिर बदमाश आसिफ घायल गिरफ्तार। 22 सितंबर को उप निरीक्षक सतीश कुमार यादव मैं हमराह थाना बरदा द्वारा रात्रि गश्त के दौरान एक अज्ञात सफ़ेद पिकअप सवार पाँच छह लोगों द्वारा जान से मारने की नीयत से पुलिस पर ईंट पत्थर से मारने पीटने और सरकारी जीप में पिकअप द्वारा टक्कर मारकर क्षतिग्रस्त करते हुए नाले में गिरा दिया गया। इसके संबंध में मुकदमा अपराध संख्या तीन सौ छब्बीस बटा बाईस, धारा एक सौ सैंतालीस, एक सौ उनचास, तीन सौ बत्तीस, तीन सौ तिरपन, पाँच सौ चार, तीन सौ सात भारतीय दंड विधान और दो बटा तीन लोक संपत्ति क्षति निवारण अधिनियम बनाम सफ़ेद पिकअप पिकअप नंबर और सवार पाँच छः लोग नाम पता अज्ञात के विरुद्ध पंजीकृत कर विवेचना उप निरीक्षक गोपाल जी द्वारा संपादित की जा रही थी। दौरान विवेचना अभियुक्त आसिफ पुत्र अयाज उर्फ मुन्ना साकिन कस्बा देवगांव थाना देवगांव, दानिश उर्फ विधायक पुत्र झिनकू उर्फ इद्रीस साकिन कस्बा देवगांव थाना देवगांव, शाह आलम उर्फ भोनू उर्फ सोनू पुत्र अखलाक उर्फ इकबाल उर्फ लखू साकिन धमौर थाना खुटहन जनपद जौनपुर, रिजवान उर्फ लूले पुत्र झिनकू साकिन चौहटा थाना खेतासराय जनपद जौनपुर, दीन नवाज उर्फ कल्लू पुत्र फैयाज उर्फ गुड्डू ग्राम अबू सैदपुर सरसेना थाना गंभीरपुर जनपद आजमगढ़, शाहनवाज पुत्र फैयाज उर्फ गुड्डू साकिन अबू सैदपुर सरसेना थाना गंभीरपुर जनपद आजमगढ़, इकरार पुत्र फिरोज उर्फ सियार साकिन कस्बा देवगांव जोगियाना मोहल्ला थाना देवगांव, इम्तियाज उर्फ छोटू पुत्र निसार साकिन कस्बा देवगांव जोगियाना मोहल्ला थाना देवगांव का नाम प्रकाश में आया। इसी क्रम में दिनांक दो दस दो हज़ार बाईस को समय करीब साढ़े नौ बजे एसएचओ संजय सिंह मैं हमराह द्वारा कमालपुर तिराहे पर संदिग्ध व्यक्ति वाहनों की चेकिंग के दौरान बर्रा की ओर से एक मोटरसाइकिल पर सवार एक व्यक्ति पुलिस वालों को देखकर अपनी मोटरसाइकिल घुमाकर पुनः बर्रा की ओर भागने लगा कि शक होने पर बर्रा मोड़ पर मौजूद उप निरीक्षक गोपाल जी को अवगत कराते हुए प्रभारी निरीक्षक मैं हमराहियान द्वारा बाइक सवार का पीछा करते हुए बार बार रुकने के लिए पर्याप्त चेतावनी दी गई, लेकिन नहीं रुका और बैरी नहर पुलिया के पास पहुंचते पहुंचते सामने से उप निरीक्षक गोपाल जी मैं हमराह को देखकर नहर पटरी से बैरी गांव की तरफ मुड़कर भागना चाहा कि मोटरसाइकिल की रफ्तार तेज होने के कारण अनियंत्रित होकर गिर गया और मोटरसाइकिल छोड़कर पैदल ही बैरी गांव की ओर भागने लगा और मुड़कर पुलिस को निशाना बनाकर जान से मारने की नीयत से फायर किया। पर्याप्त चेतावनी के पश्चात भी बदमाश ने पुलिस पर पुनः फायर किया। पुलिस द्वारा आत्मरक्षार्थ नियंत्रित फायरिंग की गई, जिसमें बदमाश के दाहिने पैर में गोली लगी है। उपचार के लिए सीएचसी बरदह ले जाया गया। वहां से अभियुक्त को जिला चिकित्सालय के लिए रेफर कर दिया गया। पुलिस ने उसके कब्जे से एक तमंचा 315 बोर, एक जिंदा कारतूस 315 बोर, तीन खोखा कारतूस 315 बोर, एक motorcycle Hero H F deluxe रंग लाल बिना नंबर की और एक हजार रुपया नगद बरामद किया।
घायल बदमाश की पहचान आसिफ पुत्र अयाज उर्फ मुन्ना साकिन कस्बा देवगांव थाना देवगांव जनपद आजमगढ़ के रूप में की गई। गिरफ्तारी और बरामदगी के आधार पर अभियुक्त उपरोक्त के विरुद्ध मुकदमा अपराध संख्या तीन सौ इकतीस बटा बाईस धारा तीन सौ सात भारतीय दंड विधान और तीन बटा पच्चीस शस्त्र अधिनियम पंजीकृत किया गया। police ने बताया कि गिरफ्तार अभियुक्त ने बताया है कि पशु चोरी करने और बेचने का हम लोगों का एक गैंग है, जिसका मुखिया रिजवान उर्फ लूले पुत्र झिनकू ग्राम चौहट्टा थाना खेतासराय जनपद जौनपुर, जिसमें कुल आठ से दस सदस्य हैं। हम लोग दिन में घूम फिरकर जौनपुर, आजमगढ़, मऊ, गाजीपुर में रेकी करके रिजवान को बताते हैं कि रिजवान की योजना के मुताबिक छः सात लोग फरिया के पास एकत्रित होते हैं। वहीं योजना बनाकर पिकअप से रात में निकलते हैं और योजना के मुताबिक गाय, भैंस, बकरी जो भी मिलता है पिकअप पर लाद कर निजामाबाद में उतार देते हैं। गाड़ी में ईंट पत्थर तथा अपने पास असलहा भी रखते हैं कि कहीं पब्लिक या police से घिरने पर ईंट पत्थर से मारकर भाग सकें। रिजवान के पास चोरी की बोलेरो और पिकअप है और वही गाड़ी भी चलाता है। गिरफ्तार करने वाली टीम में संजय सिंह प्रभारी निरीक्षक, गोपाल जी उप निरीक्षक, सतीश कुमार यादव उप निरीक्षक थाना बरदा जनपद आजमगढ़, विहंगल यादव हेड कांस्टेबल, सौरभ सिंह आरक्षी, वाल्मीकि निषाद आरक्षी, अरविंद कुमार पाल आरक्षी, संतोष कुमार यादव आरक्षी, इंग्लेश यादव आरक्षी, मनोज कुमार गुप्ता आरक्षी, वीरेंद्र कुमार आरक्षी, सुविंद्र कुमार गुप्ता आरक्षी, मनीषा यादव महिला आरक्षी थाना बरदा जनपद आजमगढ़ शामिल रहे।